Hello bachcho, let's read this question. The question says which of the following are correctly matched with respect to their taxonomic classification. So इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट है कि यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं। चार ऑप्शंस में कुछ एनिमल्स का नाम मेंशन किया गया है और हर एक ऑप्शन में एक एक टैक्सॉन यहाँ पे मेंशन्ड है। सो, हमें जो करेक्ट कॉम्बिनेशन है उसको सिलेक्ट करनी है। So let's start the discussion. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ए से। ए में है हाउस फ्लाई, उसके बाद है butterfly, then tsetse fly, then silver fish. ये जो चार एनिमल यहाँ पे दिया गया है सारे ही बिलोंग करते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा से, मतलब सारे ही है आर्थ्रोपोड्स, आर्थ्रोपोडा, सारे ही है आर्थ्रोपोड्स। और इसका जो क्लास है सारे ही होते हैं Insecta. ये सारे ही क्लास Insecta से बिलोंग करते हैं, मतलब सारे ही होते हैं इंसेक्ट्स। ये जो silver fish यहाँ पे है, इसका नाम यहाँ पे फिश है, इसका मतलब है ये वो फिश नहीं है, ये भी एक इंसेक्ट ही है। तो सारे ही है इंसेक्ट, इसका मतलब यहाँ पे ये मैच कर रहा है। सो ये ऑप्शन यहाँ पे हुआ सही। नेक्स्ट आ रहे हैं बी में, Spiny anteater फर्स्ट दिया गया है, Spiny anteater. ये जो एंट ईटर होते हैं ये एक मैमल होते हैं, क्लास मैमलिया। नेक्स्ट है sea urchin. Sea urchin ये एक Echinodermata है, मतलब ये क्लास एकाइनॉइडिया से बिलोंग करता है, एकाइनॉइडिया। नेक्स्ट आते हैं sea cucumber. Sea cucumber ये भी एक Echinodermata ही है, मतलब एक एकाइनोडर्म ही है, बट ये दूसरा क्लास से बिलोंग करता है। इस, इसका जो क्लास है वो है होलोथ्यूरॉइडिया, होलोथ्यूरॉइडिया। सो ये हो गया गलत, क्योंकि Spiny anteater तो मैमल है। नेक्स्ट आते हैं नंबर सी में, पहला है Flying fish. ये जो Flying fish होते हैं ये क्लास एक्टिनोप्टेरिजी से बिलोंग करता है, एक्टिनोप्टेरिजी।
Next flying fish एक फिश ही होते हैं। नेक्स्ट आते हैं cuttle fish. Cuttle fish, cuttle fish ये क्लास सेफलोपोडा से बिलोंग करता है। ये फिश नहीं होते हैं, ये एक मोलास्क है। सो, इसका जो क्लास है वो है सेफलोपोडा, ये फिश नहीं है। और last silver fish. Silver fish पहले ही बता चुके हैं कि ये एक इंसेक्ट है, ये आर्थ्रोपोडा है। सो इसका जो क्लास है वो है इंसेक्ट। सो यहाँ पे कुछ भी मैच नहीं है, सो ये ऑप्शन हो गया rejected. And the last one is option D. Option D में पहले ही है Centipede. ये जो Centipede है ये, अ, Centipede बिलोंग करता है क्लास चिलोपोडा से, क्लास चिलोपोडा से। और नेक्स्ट है millipede. ये millipede बिलोंग करता है डिप्लोपोडा से, डिप्लोपोडा से ये बिलोंग करता है। नेक्स्ट आते हैं spider. Spider का जो क्लास है वो है एराक्निडा। और लास्ट है स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन भी होते हैं एक एराक्निड, क्लास एराक्निडा। सो ये सारे ही आर्थ्रोपोड है, लेकिन इसका क्लास सब अलग-अलग है। Spider और स्कॉर्पियन का एक है। सो यहाँ पे ये ऑप्शन भी हो जाएगा गलत। सो यहाँ पे house fly, butterfly, tsetse fly और silver fish का क्लास Insecta ये कॉमन है, इसलिए ऑप्शन ए हुआ सही। So students, hope you understood it well. Best of luck.